विदिशा जिले के कुरुवई में मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सोपा जिसमें राश्टी जन समस्या समाधान समिती ने मांग की है कि मुख्य मंत्री जीला सहकारी बैंक की बकाया भरने की तारिक 31 मार्च है जिसे बढ़ा के 30 अपरेल कर दिया जाए क्योंकि अभी कई किसानों की फसले नहीं कटी है ना ही सरकार की तुलाई के इंदर शुरू हुआ हैं कई किसान इस कारण से वंचीत रह जाएंगे और बैंक से डिफाल्टर हो जाएंगे क्योंकि अभी ग्यों की फसल कटने में देर है एवं फिर तुलाई होगी तुलाई के बाद राशी आएगी तब जा करके किसान बेंक का करजा ड्यू कर सकेगा इसलिए माननिय मुख्य मंत्री जी और क्रशी मंत्री क्रपया किसानों के उपर दया दिखाए और कम से कम एक महिने का टाइम और किसानों के लिए दे ताकि किसान समय रहते ड्यू जमा कर सके विदीश इसमां की गई है कि जिला सहकारी बेंक में के सी सिरंड जमा करने में समय सीमा बढ़ा जाने के संब्द्द आपकी साम की पूर्गुश से भसल रही है लेकिन आपकी बेंक उनों से समय शीमा 31 मार्स दी है कई किसान इसे बंची तरह जाएंगे और कमलनाद जी के समय जैसे लोग डिफंटर हो गए थे ऐसे ही कई किसान डिफंटर हो जाएंगे अधरनी मामा जी इन किसानों को कम से कम एक महीने कावर्ट समय दिया जाए आपकी इस केसी सिरंड जमा करने की समय सीमा 30 अफ्रेल बढ़ कि आप लोगों ने किस विसार पर गया पंदिया है चार आपके गई है किसानों को सहिकारी बेंक को जो व्यू करने की तारिक है कि अभी किसानों की असल है। पुरू तरीके से कटेंगी है। कब कटेंगी, कब कुलाइखेंगी सुरूओंगी, कवन का अनाज भूकेगा, कवन अगासी मे लेगी। तब जाकर प्रोग्मेंट भी पर पाएंगी। आनी ही मख्माज से महदा पीजिए से महदान है। यवी किसानों को लावगग की लावग एक मही एक महथ की już सब्पतें हैं। मार्स्ष प्रूब फ्रेजर पाएंगी, आप से कर्मतंद प्रतना करती है तिस्षट के मध्यम से महदान है। जमानी हुटने की दोगे आप दी किसान हैं किसान को आप आनी भाद की जानते हैं किसान को एक मेंवे के समय दिया जाए धन्यों हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल आज डेव्यू 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगे डेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें